जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आप कक्षा सात के गणित विषय का अभ्यास बारह ए हल करना सीखेंगे। ये भाग दो है। भाग एक में हमने चार तक के प्रश्नों को हल करना आपको सिखाया था और इस भाग में यानी भाग दो में हम पाँच से लेकर के नौ तक के प्रश्नों को हल करके आपको बताएँगे। तो चलिए पांचवा जो प्रश्न है उसको हल करते हैं। पांचवा प्रश्न है, अविनाश के कृषि फार्म की लंबाई 240 मीटर और चौड़ाई 110 मीटर है। कृषि फार्म का क्षेत्रफल हेक्टेयर में ज्ञात कीजिए। तो चलिए यहाँ चित्र बनाते हैं। फार्म आयताकार है तो चलिए आयत का चित्र बनाएँगे। इसी टाइप का कोई फार्म है। ये लंबाई है, लंबाई कितनी दी गई है? एल एल बराबर दी गई है 240 मीटर। और ये चौड़ाई है, चौड़ाई बी बी बराबर दी गई है कितनी? 110 मीटर। 110 मीटर। अब कह रहा है कि ये जो कृषि फार्म है आयताकार, इसका आप क्षेत्रफल हेक्टेयर में ज्ञात कीजिए। तो यहाँ जो क्षेत्रफल आएगा पहले मीटर स्क्वायर में आएगा, उसके बाद हम उसको हेक्टेयर में बदल देंगे। तो चलिए यहाँ पे हल करते हैं। अविनाश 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 के कृषि फार्म का, कृषि फार्म का क्षेत्रफल वो बराबर होगा लंबाई गुणे चौड़ाई के, क्योंकि ये आयताकार है और आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो एल गुणे बी। एल कितना है? एल है 240 और बी है 110। अब इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, गुणा नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमें यहाँ पे भाग करना है। इतना क्या आया? वर्ग मीटर। तो क्षेत्रफल इतना आ गया, लेकिन ये कह रहा था क्षेत्रफल आप हेक्टेयर में ज्ञात करें। तो हम जानते हैं एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर बराबर होता है दस हजार वर्ग मीटर, वर्ग मीटर। तो अगर वर्ग मीटर को हमें हेक्टेयर में बदलना होगा तो क्या करेंगे, दस हजार से भाग देंगे। तो यहां लिख सकते हैं 240 गुणे 110 भागे दस हजार, चार जीरो रहेंगे। अब ये क्या हो गया, हेक्टेयर। अब दो जीरो तो कट गए इससे और इससे। अब यहाँ ऊपर बचा चौबीस गुणे ग्यारह और नीचे बचा सौ, इतना हेक्टेयर। अब इसको सरल करते हैं, चौबीस का गुणा ग्यारह में करेंगे तो ग्यारह चौक के चौवालीस के चार हासिल आए चार, ग्यारह दुन्ना बाईस और चार छब्बीस, तो दो सौ चौसठ आएगा। चौबीस गुणे ग्यारह बराबर दो सौ चौसठ बटे सौ।
अब यहाँ दो ज़ीरो अगर हटाएँगे तो दशमलव दो अंक पहले लग जाएगा, यानी यहाँ पे लगाना होगा तो दो ज़ीरो गायब हो जाएगा। तो आ जाएगा दो दशमलव छः चार और यहाँ हेक्टेयर। तो क्षेत्रफल कितना आया? दो दशमलव छः चार हेक्टेयर, यानी अविनाश के कृषि फार्म का क्षेत्रफल दो दशमलव छः चार हेक्टेयर है। तो ये उत्तर है। अब आइए दोस्तों हम अगला प्रश्न हल करते हैं। छठवां प्रश्न है, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल दशमलव पाँच हेक्टेयर है। यदि इस आयताकार मैदान की एक भुजा 125 मीटर है तो दूसरी भुजा ज्ञात कीजिए। तो कोई आयताकार मैदान है, चलिए यहाँ पे बना लेते हैं। इसी तरह से आयताकार मैदान है, इसकी एक भुजा, चलिए ये वाली भुजा, ये वाली भुजा हम मान लेते हैं जो यल है उसको मान लेते हैं 125 मीटर। एक भुजा कितनी है? 125 मीटर। और दूसरी भुजा हमको ज्ञात करना है, कह रहा दूसरी भुजा ज्ञात कीजिए, तो इसको मान लेते हैं बी, दूसरी भुजा बी है। ये आयत की लंबाई है और ये आयत की चौड़ाई है। अब क्या चीज दिया गया है? इस आयताकार मैदान का क्षेत्रफल दिया गया है दशमलव पांच हेक्टेयर। तो चलिए यहां लिखते हैं आयताकार मैदान का मैदान का क्षेत्रफल वो बराबर है दशमलव पांच हेक्टेयर। अब यहां देखिए, यहां इसकी लंबाई एक भुजा 125 ये मीटर में दी गई थी, तो हमको इसे क्या करना होगा, वर्ग मीटर में बदल लेना है। तो हम जानते हैं एक हेक्टेयर बराबर होता है दस हजार वर्ग मीटर। तो अब इसको अगर हमें वर्ग मीटर में बदलना है तो दस हजार से गुणा कर देंगे, तो दशमलव पांच गुणे दस हजार, अब हो गया वर्ग मीटर। तो गुणा करने पर कितना आएगा, दशमलव पांच से जब गुणा करेंगे तो दस हजार में आधा, ये कितना लिखा है, आधा लिखा है, तो दस हजार में जब आधा से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, दस हजार का आधा पांच हजार, या वैसे गुणा कर लीजिए पांच इक्कम पांच, उसके बाद एक दो तीन चार, चार जीरो, एक दो तीन और चार जीरो लिखेंगे और एक अंक पहले दशमलव लगाना है तो यहां लगाएंगे तो कितना आया, आया आपका इकाई दहाई सैकड़ा हजार, पांच हजार वर्ग मीटर। हम जानते हैं कि आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, उसकी लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी एक भुजा गुणे दूसरी भुजा। तो यल गुणे बी बराबर कितना है, पांच हजार।
देखिए, आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बराबर इतना आया। अब आयताकार मैदान का क्षेत्रफल बराबर हम लिख सकते हैं यल गुणे बी, तो यल गुणे बी बराबर पांच हजार। अब यल, यल कितना है? यल यानी एक भुजा, एक भुजा है एक सौ पच्चीस गुणे दूसरी भुजा जो हमको निकालनी है वो बी है, बराबर पांच हजार। अब बी बराबर क्या हो जाएगा? पांच हजार भागे एक सौ पच्चीस। अब इसको भाग देंगे, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस दूना पचास और ये दो जीरो। अब पांच से पुनः कट रहा है, पांच इक्के पांच, पांच चौके बीस, तो आएगा चालीस। तो कितना आया? तो बी बराबर आया, बी बराबर आ गया चालीस। और बी क्या था? बी इसकी दूसरी भुजा थी, तो चालीस मीटर। तो ये आपका उत्तर है, यानी एक भुजा अगर 125 मीटर है तो दूसरी भुजा 40 मीटर होगी। अब आइए हम अगला क्वेश्चन हल करते हैं। सातवां प्रश्न है, एक वर्गाकार टाइल की एक भुजा 12 सेंटीमीटर है। तो चलिए वर्गाकार बनाते हैं यहाँ पे टाइल का चित्र। वर्गाकार यानी जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों क्या हो, समान हो। तो वर्गाकार टाइल की एक भुजा 12 सेंटीमीटर है, यानी ये लंबाई कितनी है, 12 सेंटीमीटर। 12 सेंटीमीटर यानी ये भी 12 सेंटीमीटर होगा, ये भी 12 सेंटीमीटर होगा, ये भी 12 सेंटीमीटर होगा, सब 12-12 सेंटीमीटर है। चलिए हम मात्रक नहीं लिखते हैं। अब चलिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए, एक भुजा यानी ए कितनी है, 12 सेंटीमीटर। अब आगे क्या कह रहा है, टाइल का क्षेत्रफल और परिमाप ज्ञात कीजिए। आपको ध्यान रखना ये टाइल कैसा है, वर्गाकार। तो टाइल का, टाइल का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा का स्क्वायर, ए का स्क्वायर। तो इसका क्षेत्रफल बराबर भी हो जाएगा ए का स्क्वायर। ए कितना है, बारह, तो बारह का स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर का मतलब हो गया बारह गुणे बारह, तो बारह गुणे बारह बराबर एक सौ चौवालीस इतना वर्ग, और यहाँ मात्रक क्या है, सेंटीमीटर, तो वर्ग सेंटीमीटर आएगा। क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है वर्ग इकाई होता है। अब चलिए हम इसका परिमाप निकालते हैं। तो टाइल का परिमाप, टाइल का परिमाप, तो वर्ग का परिमाप बराबर क्या होता है, चार गुणे भुजा, तो चार गुणे ए, तो बराबर चार गुणे भुजा, भुजा कितनी है, ए बराबर है बारह सेंटीमीटर, तो चार गुणे बारह, तो चार गुणे बारह बराबर हो जाएगा अड़तालीस, और परिमाप जो होगा वो उसका मात्रक इकाई होता है, तो यहाँ इकाई सेंटीमीटर है तो अड़तालीस सेंटीमीटर।
तो ये और ये सात नंबर जो प्रश्न है उसका उत्तर है। अब आइए अगला प्रश्न हल करते हैं। आठवां प्रश्न है, एक आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई में तीन अनुपाते दो का अनुपात है। खेत के चारों ओर मेड़ बनवाने का खर्च रुपए डेढ़ प्रति मीटर की दर से बताइए, जबकि खेत का क्षेत्रफल वन दशमलव पांच हेक्टेयर है। तो एक आयताकार खेत है, चलिए यहाँ पे चित्र बना दें। अब कह रहा है कि इसके चारों तरफ ये पूरा मेड़ बनवाना है, तो कुल खर्च कितना आएगा अगर एक मीटर डेढ़ रुपए में बन रहा है तो। तो डेढ़ रुपया प्रति मीटर की दर से इसके चारों तरफ मेड़ बनवाने का खर्च कितना आएगा? तो सबसे पहले इसके चारों तरफ की लंबाई हमें मालूम होनी चाहिए। तो चारों तरफ की लंबाई का मतलब इसका परिमाप। अगर परिमाप ज्ञात हो जाएगा तो हम कितना खर्च आएगा ये आसानी के साथ निकाल ले जाएंगे, डेढ़ से गुणा कर देंगे। लेकिन परिमाप तब निकलेगा जब इस आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात होगी। तो लंबाई और चौड़ाई भी नहीं ज्ञात है, तो उसकी जगह पर अनुपात दिया गया है और क्षेत्रफल दिया गया है। तो इस अनुपात और क्षेत्रफल से हम सबसे पहले इसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करेंगे। तो आइए यहाँ पे लिखते हैं, लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो कितना है, तीन अनुपाते दो। तो L बराबर हम मान सकते हैं थ्री एक्स, क्योंकि इसका आनुपातिक गुणांक x मान लिए तो क्या हो जाएगा, L बराबर थ्री एक्स और B बराबर हो जाएगा दो एक्स। L का अनुपात तीन है और B का अनुपात दो है, तो L बराबर थ्री एक्स और B बराबर दो एक्स। अभी थ्री एक्स को दो एक्स से भाग दे देंगे तो एक्स एक्स कट गया, तो L अनुपाते B बराबर क्या आएगा, तीन अनुपाते दो ही आएगा। तो चलिए हमने यहाँ क्या मान लिया, L बराबर थ्री एक्स और B बराबर दो एक्स। अब क्या दिया गया है, एक चीज क्षेत्रफल दिया गया है, खेत का खेत का क्षेत्रफल बराबर है डेढ़ हेक्टेयर। खेत का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, आयताकार है तो लंबाई का चौड़ाई से गुणा कर दीजिए, L गुणे बी बराबर डेढ़ हेक्टेयर है तो इसको हम वर्ग मीटर में बदल देते हैं। तो हेक्टेयर को वर्ग मीटर में बदलने के लिए दस हजार से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि एक हेक्टेयर में दस हजार वर्ग मीटर होते हैं, इसलिए यहाँ पे दस हजार से गुणा किया गया। अब यल, यल कितना है, थ्री एक्स, गुणे बी, बी कितना है दो एक्स। अभी यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे और यहाँ पे रख देंगे, बस लंबाई और चौड़ाई ज्ञात हो जाएगी। और जब लंबाई चौड़ाई ज्ञात हो जाएगी तो इसका परिमाप ज्ञात हो जाएगा, और जब परिमाप ज्ञात हो जाएगा तो हम ये आसानी के साथ डेढ़ से गुणा करके निकाल लेंगे कि कितना खर्च आएगा। तो चलिए यहाँ डेढ़ में दस हजार से गुणा करेंगे तो पंद्रह इक्कीस पंद्रह और ये चार जीरो, तो एक जीरो पहले दशमलव लग जाएगा तो हम तीन जीरो ही उतारेंगे। तो कितना है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार पंद्रह हजार। अब यहाँ गुणा करेंगे तीन दूना छः एक्स स्क्वायर, छः एक्स स्क्वायर बराबर पंद्रह हजार। तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह हजार भागे छः। अब भाग देंगे, छह दूना बारह, तीन बचा, ये हो जाएगा जीरो तो तीस, तो छह पंजे तीस और ये दोनों जीरो, तो एक्स स्क्वायर बराबर दो हजार पाँच सौ। हमें एक्स का मान ज्ञात करना है तो इधर वर्गमूल लेंगे तो एक्स आ जाएगा, लेकिन हमें दाईं तरफ भी वर्गमूल लेना पड़ेगा। तो पच्चीस सौ का वर्गमूल लेंगे तो क्या आएगा, पच्चीस का लेंगे तो पाँच आया और दो जीरो हैं तो एक जीरो ले लीजिए, इसका भी वर्गमूल हो गया। तो पच्चीस सौ का वर्गमूल पचास आया। अब यक्स का मान यहाँ आया पचास। अब यक्स का मान यहाँ पे रख देंगे तो हमें लंबाई और चौड़ाई ज्ञात हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पे हम मान रख करके लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कर लेते हैं। तो तीन गुणे एक्स, एक्स कितना आया है पचास, तो पचास गुणे तीन हो गया डेढ़ सौ, ये मीटर आया। और यहाँ दो गुणे एक्स, तो एक्स कितना है पचास, तो पचास दूना सौ मीटर। अब इस खेत का लंबाई कितना है, लंबाई है 150 और चौड़ाई है 100, इतना मीटर, ये भी मीटर में है। अब इस आयताकार खेत के चारों तरफ मेड़ बनवाने का खर्च आप कैसे निकालेंगे? सबसे पहले आप इसका परिमाप निकालेंगे। तो खेत का परिमाप, खेत का परिमाप आयताकार है तो क्या हो जाएगा दो ब्रैकेट में एल प्लस बी, तो दो एल कितना है 150 प्लस बी कितना है 100, तो हो जाएगा अंदर ढाई सौ, ढाई सौ का दूना करेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ, पाँच सौ और ये क्या आया मीटर आया।
हमने यहाँ इसका परिमाप मीटर में निकाला, लंबाई भी मीटर में निकाला। क्यों निकाला? क्योंकि यहाँ जो रेट दिया गया था डेढ़ रुपया प्रति मीटर की दर से, तो यहाँ प्रति मीटर दिया गया था, इसलिए यहाँ यहाँ हमने सबको मीटर में कन्वर्ट कर लिया था। यहाँ देखिए मीटर में कन्वर्ट किया गया था। अब खेत का परिमाप हमने किस लिए निकाला है? ये खेत का परिमाप नहीं बल्कि ये मेड़ की लंबाई भी है। तो मेड़ की मेड़ की कुल लंबाई बराबर 500 मीटर। खर्च कितना लगेगा? कुल खर्च कुल खर्च निकालना है तो देखिए एक मीटर मेड़ बंधवाने का खर्च डेढ़ रुपया है, तो 500 मीटर का खर्च हो जाएगा 500 गुणे 1.50। आप गुणा कर लेंगे तो इसका गुणा इसमें करेंगे पाँच शून्य शून्य और पाँच पंजे पच्चीस के पाँच हासिल आए दो, पाँच इक्के पाँच और दो सात, और ये दोनों ज़ीरो। अब कितने अंक पहले आपको दशमलव लगाना है? दो अंक पहले। यहाँ देखिए दो अंक पहले दशमलव था तो यहाँ दशमलव लग जाएगा। तो कितना आया? सात सौ पचास रुपया। तो उत्तर आपका आया, चलिए स्पष्ट लिख दें, यहाँ दिखाई नहीं दे रहा, दशमलव और ज़ीरो के बीच में अंतर नहीं दिख रहा है, तो सात सौ पचास रुपया ये आपका उत्तर आया। अब आइए हम अगला प्रश्न हल करते हैं। नौवां प्रश्न है, एक कार्यालय के पंद्रह दरवाजों पर खस की टट्टियाँ लगानी है, यानी उसमें पर्दा लगाना है। प्रत्येक दरवाजे की लंबाई ढाई मीटर और चौड़ाई वन दशमलव दो मीटर है। यदि खस की टट्टी लगाने का खर्च खस के मूल्य सहित एक सौ पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर हो तो कुल कितना खर्च पड़ेगा? चलिए यहाँ पे रुपया होना चाहिए, एक सौ पाँच रुपया रुपया लिख दें यहाँ पे। अब आप सबसे पहले यहाँ पंद्रह दरवाजों का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो पंद्रह दरवाजों का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? जब एक दरवाजे का क्षेत्रफल आप निकाल ले जाएँगे, बस उसमें पंद्रह से गुणा कर देंगे, बस पंद्रह दरवाजों का क्षेत्रफल निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ दिया गया है कि प्रति वर्ग मीटर कितना खर्च है, 105, बस 105 से गुणा कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। चलिए, चूंकि एक दरवाजे एक दरवाजे का क्षेत्रफल, दरवाजा कैसा होता है? आयताकार होता है, तो इसकी लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई कितनी है? लंबाई है ढाई मीटर और चौड़ाई है वन दशमलव दो मीटर, तो दो दशमलव पाँच गुणे वन दशमलव दो गुणा कर लेंगे तो बारह पंजे साठ के जीरो हासिल आए छः, बारह दूना चौबीस और छः तीस, अब दो अंक पहले दशमलव, देखिए एक अंक इसमें, एक अंक इसमें, तो यहाँ लग जाएगा। तो तीन वर्ग मीटर आया। तो क्षेत्रफल कितना आया? तीन वर्ग मीटर। एक दरवाजे का क्षेत्रफल तीन वर्ग मीटर है, इसलिए पंद्रह दरवाजे का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तीन गुणे पंद्रह, तो बराबर हो गया पैंतालीस वर्ग मीटर। अब पैंतालीस वर्ग मीटर का खर्च कितना आएगा? एक वर्ग मीटर का खर्च कितना है? एक सौ पांच रुपया है। अब यहां लिख दें, चूंकि एक वर्ग मीटर का खर्च बराबर है एक सौ पांच रुपया, इसलिए पैंतालीस वर्ग मीटर का खर्च बराबर क्या होगा? एक सौ पांच गुणे पैंतालीस, इतना रुपया। अब एक सौ पांच और पैंतालीस का गुणा कर लेते हैं। चलिए यहीं पे गुणा कर देते हैं। एक सौ पांच गुणे पैंतालीस, पांच पंजे पच्चीस के पांच हासिल आए दो, पांच शून्य शून्य और हासिल लेके दो, पांच इक्कम पांच, चार पंचे बीस के जीरो, हाथ आए दो, चार शून्य यहाँ दो हो जाएगा, चार इक्कम चार, पाँच दो, पाँच और दो सात और चार। चलिए गुणा कर रहे थे, ये रफ का ही था, तो इतने का इससे जब गुणा करेंगे तो कितना आएगा? चार हजार सात सौ पच्चीस। तो चार हजार सात सौ पच्चीस रुपया। तो खस की टट्टी लगवाने का कुल खर्च कितना होगा? चार हजार सात सौ पच्चीस रुपया। दोस्तों इसी प्रश्न के साथ ये अभ्यास खत्म होता है। मेरा ये अभ्यास आपको कैसा लगा आप कमेंट में इसका जवाब जरूर दीजिएगा। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।